हेलो दोस्तों, आज हम विश्व Radio Diwas के बारे में बात करते हैं। तो ये प्रतिवर्ष 13 फरवरी को विश्व Radio Diwas मनाया जाता है। यह दिवस रेडियो के महत्व के बारे में आम जनता और समाचार माध्यमों में जागरूकता बढ़ाने और रेडियो के जरिए सूचना उपलब्ध कराने के लिए नीति निर्माताओं को प्रोत्साहित करने के लिए उद्देश्य से मनाया जाता है। जो कि आजकल आप देख सकते हैं रेडियो का यूज़ हम कम करते हैं क्योंकि सभी के पास एंड्रॉयड मोबाइल आ चुकी है जिसमें आप न्यूज़ देख सकते हैं और टीवी भी है सभी के पास। तो पहले क्या होता था कि मोबाइल भी नहीं थे और टीवी भी नहीं था, तो रेडियो के जरिए सब जो है न्यूज़ को सुनते थे, इवन क्रिकेट को भी सुनते थे लोग, ठीक है, और गाने वगैरह भी सुनते थे रेडियो के माध्यम से। बट ये अब तो खैर धीरे धीरे कम होता जा रहा है रेडियो का यूज़। तो 20 अक्टूबर 2010 को स्पेनिश रेडियो अकादमी के अनुरोध पर स्पेन ने संयुक्त राष्ट्र में रेडियो को समर्पित विश्व दिवस मनाने के लिए सदस्य देशों से अपील की थी। इसके बाद यूनेस्को ने पेरिस में आयोजित 36वीं आम सभा में 3 नवंबर उन्नीस दो हज़ार ग्यारह को प्रत्येक वर्ष 13 फरवरी को विश्व Radio Diwas मनाने का ऐलान किया। अभी जस्ट 2011 में ही ये ऐलान हुआ है कि 13 फरवरी को मनाया जाएगा विश्व Radio Diwas. उल्लेखनीय है कि 13 फरवरी को ही संयुक्त राष्ट्र के रेडियो यूएनओ की वर्षगांठ भी होती है, ठीक है, क्योंकि 1946 में इसी दिन वहां रेडियो स्टेशन स्थापित हुआ था यूएनओ में। 2003 की थीम रेडियो एवं शांति, रेडियो एंड पीस है। भारत में रेडियो प्रसारण की शुरुआत जून दो हज़ार उन्नीस सौ तेईस में रेडियो क्लब मुंबई द्वारा हुई थी, लेकिन इंडियन ब्रॉडकास्ट कंपनी के तहत देश के पहले रेडियो स्टेशन के रूप में बॉम्बे स्टेशन तब अस्तित्व में आया जब 23 जुलाई 1927 को वायसराय लॉर्ड इरविन ने इसका उद्घाटन किया। 8 जून 1936 को इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विस को ऑल इंडिया रेडियो नाम दे दिया गया, जिस नाम से यह आज प्रचलित है। हमारे देश में तकनीकी रूप से तीन प्रकार के रेडियो प्रसारण केंद्र काम कर रहे हैं। वो कौन है? Medium wave, short wave and MM प्रसारण केंद्र। तो ये थी रेडियो की जानकारी कि Radio Diwas क्यों मनाया जाता है, कब मनाया जाता है और इसकी शुरुआत कब से हुई है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसके बारे में पूछा जाता है, डिटेल में भी पूछ सकते हैं। और अगर आपको कुछ और भी इसमें ऐड करना है तो आप कमेंट के जरिए मुझे बता सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपना।